नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका अपना दोस्त एंकर देव रंग बिरंगा पंजाब ओनलाइन में आप सबका स्वागत है जहां दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं different type of cookies, pastries and cakes की जहां दोस्तों इसी लिए आज हम विजट करने के लिए पहुंचे हैं बठिंडा शहर के दोभी बजार में स्तित पमिज बेकर्स पर जहां दोस्तों यूटों इनके देशों और विदेशों में काफी आउटलेट्स हैं लेकिन हम सबसे पहले पहुंचे हैं इनके सबसे पहले open हुए आउटलेट्स पर जो की बठिंडा शहर के दोभी बजार में स्तित हैं तो आईए करते हैं विजिट पमिज बेकर्स क्टूरा यूज बजलरिघ डें परणिर में देखी वे नाईस इटालियन ड्राइफ रूड नाइस लोगो वेरी नाइस प्लीज तो चलिए दोस्तों अब हम पहुंचे हैं पमीज नेशनल बैकर्स के बठिंटा बठिंटा शहर में ही बने हुए एक और आउटलेट्स पर जो की बठिंटा शहर की सो फुटी रोड पर इजी डे के बिलकुल पास बना हुआ है तो चलिए करते हैं विजिट पमीज नेशनल बैकर्स अज़ को पास बना हुआ है वाग दूआ है विजिटें विजिटेंरा शहर हैं विजिट पर आउटलेशनल पास बना हैं विजब हैं नेशनल थे नेशनल थे आगए लीजे दोस्तों जैसा कि हम सब जानते ही हैं विवाश शादियों में या किसी भी occasion पर invitation card के साथ हम sweets gift करते हैं लेकिन कहीं न कहीं हम sweets को replace करके इन cakes को भी use कर सकते हैं ढनाते हैं ठिया है लेकिन कहा बाहलाumn उलिए वł अरे वाह यहां पर तो छोटे छोटे नेनेमूने बच्चे भी पहुंचे हुए हैं हेलो बेटा हेलो सर्थ बेटा इनका आपको सबसे अच्छा कौन सा प्रड़क्ट लगता है पेस्ट्री इस पेस्ट्री इस वेरी नाइस आपको बदा है इनका नाम और लोगो चेंज हो छोटे छोटे बच्चों को भी पता लग चुका है कि पम्मिज नेशनल बेकर का नाम और लोगो चेंज हो चुका है कुकिस में भी काजू पिसता तो दोस्तों मेरी तरह आप भी उत्सुक होगे ये जानने के लिए कि इतनी सारी वाराइटी आखिर बनती कहां पर है तो आईए चलिए मेरे साथ तो लीजे दोस्तों अब हम पहुंचे हैं पम्मिज नेशनल बेकर्स की फैक्टरी में जियां दोस्तों यहां पर आपको दिखाएंगे कि कैसे यहां पर प्रड़क्स त्यार होते हैं पैकिंग होते हैं और उसके बाद इनके आउटलर्स पर पहुंचते हैं तो दोस्तों मैं भी पहली बार आया हूँ किसी फैक्टरी में जहां पर कोई भी प्रड़क्स त्यार होता है तो चलिए देखते हैं पमिज नेशनल बैकर्स जियां दोस्तों कैसे इन्होंने एक आउटलेट से शुरू होकर काफी शहरों में इन्होंने अपनी ब्रांचिस ओपन कर दी हैं इसकी जादा जानकारी के लिए अब हम बात करते हैं पमिज नेशनल बैकर्स के ओनर मिस्टर पवन पूरी जी से हेलो सर विलकुल सर बहुत बढ़िया लगा मुझे यहां पर आकर मैंने आपकी ब्रांचिस जो हैं यहां के आउटलेट्स हैं मैंने वीजिट किये मुझे काफी जो ना एकसाइटमेंट थी भी पमिज नेशनल बैकर्स पर ऐसा क्या है खास आज मैंने आपके आउटलेट्स देखे तो मुझे बहुत अच्छा लगा तो प्लीज आप अपने सफर के बारे में हमें कुछ बताएं तो देव मैं अपने बारे मताता हूं कि यह जो पमिज नेशनल बेकर है मेरे पिता जी ने 1940 में शुरू किया और फिरोजपूर से शुरू किया आज हम इस पमिज नेशनल बेकर को ग्लोबल ब्रेंट बनाने के लिए जा रहे हैं पमिज जी अब आप हमें ये बताएं कि लास्ट 78 से वही टेस्ट वही अंदाज इसको कैसे मेंटेन किया आपने मैं खुदे कारिगर हूं और मेरे टोटल फोकस अपनी क्वालिटी के ऊपर रहते हैं क्योंकि मैं चाहता हूं कि वेल्यू फोर मणी मेरे कस्टमर को मिले इसलिए वही पुराना स्वार सर अब हमें आप ये बताएं कि आपने पमिज नेशनल बेकर्स का लोगो क्यों चेंज को बनवाया जिसका कॉपी राइड लिया और रिजिस्टेशन करवा दिया अपने पमिज नेशनल बेकर्स का इतना बड़ा एंपायर खड़ा कर दिया अब आप हमें बताएं आपका आगे का विजन क्या है हम अपने ब्रेंट पमिज नेशनल बेकर को हिंदोस्तान के साथ स इस शो के माध्यम से आप हमारे दर्शकों को क्या मैसीज देना चाहेंगे मैं देव यह मैसीज देना चाहूंगा कि जैसे स्वस्थ भारत स्वच भारत अच्छा खाएं और खुश तंदृस्त रहें तो मिस्टर पमिज सर मुझे यहां पर आकर बहुत अच्छा लगा आप आप से मिलके बहुत कुशी हुई मैं आज आपकी फैक्टरी विजिट करना चाहता हूं शूर चलो चलीज तो लीजिए दोस्तों आप हम पहुंचे हैं पमिज नेशनल बेकर्स के फैक्टरी में जहां पर इतने डिलिशिस केक तियार होते हैं सबसे पहले हम बात करेंगे के केक्स की तो सर सबसे पहले आप हमें बताएं यहां पर केक आप कैसे तियार करते हैं मिस्टर देव सबसे पहले हम इसको केक बेस बनाते हैं जी और केक बेस बनाने के बाद उसको सेंटर फिलिंग होता है जी सेंटर फिलिंग के बाद उसके ओपर टॉपिंग करते हैं जी ट यह बीस्किट कैसे त्यार करते हैं देव पहले हम दोष त्यार करते हैं दो के बाद फिर यह आटमेटिक पूरा हमारे पास सिस्टम है जिसके अंदर fully अब आटोमेटिक है और उसके अंदर ओवन के अंदर हम बेक करने के बाद यह रेडी हो जाता है जी जी अब आप हमें बताये हैं यहां पर क्या परशस चर रहा हैं आप देख रहे हैं किर पर पैक इंग बना हाथ लगाएं उसको पैक कर रहे हैं वह लड़के बिना हाथ लगाएं उसको वेरे नाएजीन का भाद द्याम लख जाते एंग बहूत अच्छा लगधन हलो फ्रेंड्स तो दोस्तों आज हमने विजिट किया पम्मीज नेशनल बेकर्स के दो आउटलेट और इनकी फैक्टरी भी यहां दोस्तों मुझे यहां पर आकर बहुत अच्छा लगा और काफी जानकारी जो मैंने आपके लिए यहां से इकठी भी की आज की जानकरी आपको कैसी लगी कमेंट जरूर करें इसी के साथ ही विदा दीजी अपने दोस्त एंकर देव को थैंक यू वेरी मच एंड जैहिन ये रहा मेरा गिफ मैं तो चला